वेलकम टू धनिष्ठा क्लासेस कोटा राजिस्थान आज हम लौ आफ डिमनिशिंग मर्जिनल यूटिलिटी के बारे में पढ़ेंगे इस लौ को समझने से पहले आएए हम कुछ कॉंसेट समझ लेते हैं जैसे यूटिलिटी, कारडिनल यूटिलिटी, और्डिनल यूटिलिटी और टोटल यूटिलिटी यूटिलिटी का मतलब होता है उपयोगिता या हम कह सकते हैं कि यूटिलिटी is the one satisfying power of a commodity इसकी दो approaches होती हैं, cardinal utility और ordinal utility Cardinal utility में हम quantitative terms में measure करते हैं utility को या हम कह सकते हैं कि इसमें हम एक imaginary unit utils का प्रयोग करते हैं जैसे हम माल लीजे, गुलाब जामुन consume कर रहे हैं तो हम कह सकते हैं कि एक गुलाब जामुन हमें 6 utils satisfaction देता है तो हम cardinal utility की बात कर रहे हैं दूसरी approach है ordinal utility ordinal utility में ranking order होता है यानि हम एक commodity को दूसरी commodity से compare करते हैं जैसे हम कह सकते हैं कि गुलाब जामुन हमें रजगुले से ज़्यादा कम या बराबर satisfaction देता है तो हम ordinal utility की बात कर रहे हैं अब हम types of utility की बात करते हैं जैसे marginal utility और total utility marginal utility यानि additional utility जो एक और commodity या एक और गुलाब जामुन कंजूम करने से आई marginal utility को हम total utility में होने वाले change के हिसाब से भी कह सकते हैं जैसे यहाँ पर दिया हुआ है कि MUN is equal to TUN minus TUN minus 1 MUN marginal utility है N number of गुलाब जामुन पे TUN है total utility N number of गुलाब जामुन पे और TUN minus 1 है total utility N minus 1 number of गुलाब जामुन पे मतलब एक गुलाब जामुन मैं extra खा रहा हूँ तो उससे मिलने वाली additional utility को marginal utility कहते हैं और total utility क्या है Total utility is the sum of the marginal utilities obtained from the consumption of different units of a commodity मतलब मैंने जितने भी गुलाब जामुन कंजूम किये उनसे मिलने वाले extra satisfaction या extra marginal utility को अगर हम add करें तो हमें total utility मिलेगी यहाँ पे formula दिया हुआ है total utility is equal to summation of marginal utility यानी total utility marginal utilities का sum होता है आईए अब काम की बात करें यानी ultimately हम law of diminishing marginal utility को समझें तो जैसे यहाँ पे definition दी हुई है यानी हम जरुष से ज़्यादा अगर गुलाब जामुन खाएंगे तो हमें बोर्यत होने लगेगी या जरुष से ज़्यादा हम कोई भी चीज कंजूम करें तो उसकी marginal utility कम होने लगती है यहाँ पे तीन stages दी हुई है इस law की जब marginal utility positive होता है तो total utility rise करता है जब marginal utility zero होता है तो total utility अपने maximum point पे पहुँच जाता है और वहीं constant रहता है और जब marginal utility negative होता है तो total utility गिरना start कर देता है आईए अब इसी को table से समझें यहाँ पे units of गुलाब जामुन marginal utility utils में और total utility utils में दिया हुआ है एक गुलाब जामुन जब हम consume कर रहे हैं तो आप देख सकते हैं हमें 6 utils satisfaction मिल रहा है और total utility भी 6 utils है क्योंकि इस से पहले हमने गुलाब जामुन consume नहीं किया था अब हमने दूसरा गुलाब जामुन खाया तो हमें extra satisfaction कितना मिला 4 utils और total utility हो गई 10 utils तीसरा गुलाब जामुन खाया तो थोड़ी बोरियत होने लगी और marginal utility कम हो गई 2 utils और total utility हो गई 12 चौथे गुलाब जामुन पे खाया या नहीं खाया हमें सब बराबर लग रहा है यानि marginal utility हो गई 0 और total utility constant हो गई 12 पे ही टिकी हुई है और पांच में और छटे गुलाब जामुन पे तो हमें भेंकर बोरियत होने लगी हमें vomit आने लग गई तो marginal utility negative हो गई और total utility गिरने लगी यानि 10 और 6 हो गई अब इसी चीज़ को हम graph में भी देख सकते हैं यहाँ पे x-axis पे number of गुलाब जामुन दिये हुए है और y-axis पे utility दिये हुई है और जैसा आप देख सकते हैं blue line marginal utility को शो कर रही है और red line total utility को शो कर रही है अब हम arrows के बीच में अगर देखें तो यहाँ लिखा हुआ है marginal utility is positive मतलब 1 से 4 तक गुलाब जामुन खाने पे हमें marginal utility गिर तो रही है लेकिन positive marginal utility मिल रही है और जब यह marginal utility positive है तब तक total utility rise हो रही है हम कह सकते हैं यहाँ पे कि when marginal utility is positive total utility is rising अब 4 गुलाब जामुन खाने पे जैसे हमने table में देखा था कि marginal utility 0 हो गई तो क्या होगा total utility constant हो जाएगी मतलब 12 पे ही टिक जाएगी total utility यह case चौथे गुलाब जामुन पे है पांच में और छटे गुलाब जामुन पे marginal utility negative हो गई और जब marginal utility negative हो गई तो total utility fall करना start कर देगी आप देख सकते हैं arrow से indicate किया हुआ है ग्राफ में कि when marginal utility is negative total utility is falling यह lecture आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताईएगा we are at रंगबाडी रोड कोटा राजिस्थान and our address is MPA27 महवीर नगर 2nd कोटा राजिस्थान our phone number is 9587074959 thanks